हेलो फ्रेंड्स, सुबह की भागदौड़ वाली ज़िंदगी में और तेज़ वाली गर्मी में अगर कुछ हेल्दी, स्पेशल और टेस्टी खाना हो तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करें। इस रेसिपी को बनाने में हमने किसी तरह का कोई आटा, सूजी, मैदा या फिर ब्रेड का इस्तेमाल नहीं किया है। तो चलिए देर किस बात की स्टार्ट करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने एक कप ओट्स लिया है। ओट्स किसी भी जनरल स्टोर या किराना के स्टोर पे बहुत आसानी से मिल जाते हैं और मेरा ये मानना है कि सभी को इनको अपनी रेगुलर डाइट में शामिल ज़रूर करना चाहिए, खाना चाहिए। बहुत सारे इसमें मिनरल्स, विटामिन्स होते हैं जो हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद हैं। अक्सर आपने देखा होगा जो लोग वेट लूज़ कर रहे हैं या डाइट का खाना खाते हैं वो इनका इस्तेमाल करते हैं, पर ऐसा नहीं है, ये सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। तो एक कप ओट्स में हमने यहाँ पर आधा कप पानी डाला है, अच्छे से मिक्स दिया है और इसको थोड़ी देर के लिए हम सोख होने के लिए छोड़ देंगे ढककर। थोड़ी देर मतलब पाँच मिनट, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट होते हैं और पाँच मिनट में ये बहुत अच्छे से फूल भी जाते हैं और घुल भी जाते हैं। और आप देख ही सकते हैं पानी का जो कलर है वो दूध जैसा हो गया है, इसका मतलब ये अच्छे से घुल गए हैं, यानी कि मिक्स हो गए हैं और अच्छे से फूल भी गए हैं। तो अब क्या करना है, अब इसमें हम डालेंगे कुछ फ्लेवर। फ्लेवर के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर इसके अंदर डालना है एक चुटकी अजवाइन, जिसे मैंने पहले हथेली से अच्छे से क्रश कर लिया है, और एक चुटकी ही डालेंगे हम इसमें अदरक कद्दूकस करके। आप पेस्ट भी डाल सकते हैं अदरक लहसुन का। और साथ में मैं दो कलियाँ लहसुन की डाल रही हूँ। ये लहसुन हमारे लिए फ़ायदेमंद तो है ही शरीर के लिए, पर ये इस नाश्ते में अच्छी खुशबू भी देगा और फ्लेवर को भी बढ़ा देगा। तो जैसे कि मैंने कहा, आपके पास अगर पेस्ट है, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया, फिर मेरी तरह इस तरीके से अलग-अलग भी आप कद्दूकस कर कर डाल सकते हैं। ताज़ा ताज़ा डालेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी। और एक प्याज डाला है बारीक कट कर, आधा टमाटर लिया है, बीज हटाकर मैंने इसको ऐड किया है। आप चाहे तो बीज के साथ भी कर सकते हैं। साथ में ली है दो तीन हरी मिर्ची, अपने अनुसार ली है मैंने, आप अपने अनुसार ले लीजिएगा, आप जितना भी तीखा खाते हैं। थोड़ा सा टुकड़ा मैंने यहाँ पर पत्ता गोभी का लिया है, जिसको मैंने बारीक बारीक चॉप कर लिया था। सब्जियाँ आप अपने हिसाब से यहाँ बैलेंस कर सकते हैं, कम ज़्यादा ऊपर नीचे, या अपनी पसंद की भी डाल सकते हैं। जैसे मैंने एक गाजर ली है, थोड़ा मैंने पालक लिया है। पालक में कैल्शियम आयरन होता है और बहुत फ़ायदेमंद है, बताने की ज़रूरत नहीं है। इससे हमारा जो नाश्ता है बहुत हेल्दी बनेगा और गर्मियों के लिए तो ये और भी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। साथ में डाला है एक चौथाई चम्मच पिसा हुआ धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार डालेंगे नमक। जैसे कि हरी मिर्च का उपयोग किया था तो मैंने यहाँ पर लाल मिर्च भी डाली है, आप नहीं खाते तो आप ना डालें। साथ में चौथाई चम्मच जीरा डाला है और एक चुटकी ही डाला है यहाँ पर आमचूर पाउडर। आमचूर पाउडर के बदले आप यहाँ पर नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। साथ में सवा चम्मच बेसन डाला है। बेसन में प्रोटीन होता है, हेल्दी होता है, इसलिए मैं ऐड कर रही हूँ। अगर आप नहीं ऐड करना चाहते आप ना करें। ऊपर से हरा धनिया पत्ती डालिए बारीक कट कर कर और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स दे दिया। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पर मैंने रखा है एक अप्पे पैन। अप्पे पैन में थोड़ा थोड़ा तेल डाल दिया था नीचे और साथ में डाली है मैंने यहाँ पर राई। राई चटकने लगे तो इस मिक्सचर की एक एक चम्मच भरकर आप इसको फिल कर दीजिए। अच्छे से ऊपर तक फिल कर दीजिए, भर भर कर, ऐसा नहीं है कि आधा करना है, ऊपर तक कर दीजिए आप भर भर कर। और देखिए सारे जो हमारे नीचे से हैं ये भर चुके हैं। अब इसको ढक कर हम पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर अच्छे से कुक होने देंगे।
पाँच मिनट में ये अच्छे से नीचे से कुक हो जाएंगे और देखिए इन्होंने अपना कलर भी चेंज कर लिया है। बस सेम तरीके से हम नीचे से भी इसको कुक कर लेंगे। और ये देखिए अप्पे हमारे बनकर रेडी हैं, दोनों साइड से हमारे ये अच्छे से अब कुक हो चुके हैं। तो चलिए आइए इनको अब कर लेते हैं सर्व। बहुत मज़ेदार है, हेल्दी है, टेस्टी है और सुबह की भागम दौड़ में बनने वाली इजी सी रेसिपी है। अगर आप अप्पे नहीं बनाना चाहते या आपके पास अप्पे पैन नहीं है तो आप सीधा पैन पे या तवे पर इसका एक एक चम्मच बैटर फैलाकर इसकी आप टिक्किया जैसी शेप का नाश्ता भी बना सकते हैं। वैसे मेरा मानना है कि हर किचन में एक अप्पे पैन होना ही चाहिए। बच्चों को इसमें बना नाश्ता बहुत पसंद आता है। ये ऑनलाइन किसी भी ऐप से आप मंगा सकते हैं, दो सौ ढाई सौ रुपये का ही आता है। तो अगर आज की ये हेल्दी सी रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी ऐसी हेल्दी रेसिपीज़ देखने के लिए। तो मिलते हैं नई दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.